गर्मी के मौसम में पूरे दिन तरोताज़ा और एनर्जी से भरपूर रहेंगे। जब आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे, चाहे आप इसे पी के खाएं या खा के पिए। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम पके हुए केले के छिलके निकाल कर ले लेंगे। मैंने तीन केला लिया है। अब दो केला जो है उसे हम इस तरीके से रफली चॉप कर लेंगे किसी भी साइज़ में, बड़े बड़े टुकड़ों में। और जो एक केला है उसे एकदम पतला पतला स्लाइस कर लेना है इस तरीके से। अगर आपके केले छोटे साइज़ के हों तो आप एक दो केला ज़्यादा ले लीजिए। अब हमने जो दो केले को इस तरीके से रफली चॉप किया है उसे मिक्सर जार में डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने उबला हुआ ठंडा दूध लिया है। आप चाहे तो फ्रिज में रखा हुआ दूध ले या फिर रूम टेम्परेचर पर ठंडा किया हुआ दूध ले। तो एक गिलास दूध मैंने डाल दिया है और एक गिलास और डालूंगी। तो आप क्रीम के साथ इसे बनाएं, इससे क्या होगा कि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अगर आप क्रीम हटा के बनाना चाहते हैं तो हटा के भी बना सकते हैं, लेकिन क्रीम के साथ बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो दो गिलास मैंने दूध उबला हुआ ठंडा किया हुआ डाल दिया है। अब इसमें हम दो चम्मच चीनी डाल देंगे। तो चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और दूध की क्वांटिटी पर भी डिपेंड करता है और केले की मिठास पर भी कि चीनी कितना डालना है। चीनी डालने के बाद अब इसमें हम दो इलायची कूट कर डाल देंगे। आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, इससे क्या होता है कि स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब हम मिक्सर चलाकर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बाद में इसमें हम कुछ और भी चीज़ें डालेंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है और इसमें देखिए झाग कितना अच्छा आया है। तो हमने जो क्रीम डाला है इसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अगर आप क्रीम नहीं लेना चाहते हैं तो इसे स्किप कर दें। अब ग्लास में पतले स्लाइस में कटे हुए केले डाल देंगे। तो केले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। इसके बाद क्या करेंगे कि इसमें हमने जो सारी चीज़ें मिक्स करके रखी है वो डाल देंगे। दो केले और दो ग्लास दूध से तीन ग्लास बनकर तैयार हो गया है। और ये देखिए ये काफ़ी थिक है और टेस्टी भी काफ़ी लग रहा है देखने में। इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसमें अब हम कुछ Dry Fruits डालेंगे जो भी आपको पसंद हो। तो मैं यहाँ काजू, बादाम और किशमिश डाल रही हूँ। गर्मियों के मौसम में सुबह नाश्ते के समय या फिर आपने फास्ट रखा हो तब भी आप इसे ज़रूर ट्राई करें। पूरे दिन आप तरोताज़ा और एनर्जी से भरपूर रहेंगे। चाहे आप इसे पी के खाएं या खा के पिए, आपकी मर्जी। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, सिर्फ दो मिनट में ही बनकर ये तैयार हो जाता है।
बाहर कहीं भी ढूंढेंगे ना तो ऐसा टेस्ट वाला आपको नहीं मिलने वाला। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को SBSCRIBE करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.